नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Bhadra IAS Academy में। आज का डेट है sixth of May 2024 and current affairs के न्यूज़ एनालिसिस के डिस्कशन में मैं शुभोदीप आप सभी का स्वागत करता हूं। चलिए सबसे पहले बिना टाइम वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं हमारे आज का Assam Tribune का आर्टिकल। यहाँ पे बात की जा रही है पेपर इंडस्ट्री के प्ली के लेकर। ना इंडिया में जो पेपर मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन है, that is I P M A, इन्होंने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को प्रपोज किया है दैट देखिए भाई, हम लोग को आप वैसे लैंड जो कि बिल्कुल डिग्रेडेड लैंड है ना, उन लैंड्स को हमको लॉन्ग टर्म लीज में दे दीजिए, जिससे क्या हम उन डिग्रेडेड लैंड में पल्पवुड प्लांटेशन कर सके और उन पल्पवुड से अल्टीमेटली हम लोग पेपर मैन्युफैक्चरिंग भी कर सके। तो सवाल हो गया है दैट ये इंडियन पेपर मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के द्वारा जो ये प्रपोजल दिया गया है, what is the importance of this proposal, पहले तो ये डिस्कस करते हैं। देखो अभी जो हमारे पेपर इंडस्ट्रीज है ना इंडिया में, बहुत सारे अलग अलग जगह में पेपर इंडस्ट्रीज है। You can see this picturisation. So basically वहाँ पे एक जो चीज़ बहुत शॉर्टेज है वो है रॉ मटेरियल, जिससे हम लोग पेपर का प्रोडक्शन करते हैं। तो अब अगर इन लैंड्स, जो सोचो कोई डिग्रेडेड लैंड है, this is a degraded land, ये अगर गवर्नमेंट ने दे दिया तो इस रीजन में जो भी पेपर इंडस्ट्रीज हैं ये लोग पल्प का प्रोडक्शन करेंगे और ये एक्ट करेगा एज अ रॉ मटेरियल, जो क्या पोटेंशियल रहेगा फॉर इंडस्ट्री के ग्रोथ के लिए भी। अनडाउटेडली हमारे देश में जो क्या एक पेपर इंडस्ट्री फ्यूचर में और भी ज़्यादा ग्रोथ कर सकता है इससे, just because of the fact that अगर पेपर अवेलेबिलिटी ज़्यादा से ज़्यादा हो तो हम लोग को पेपर जो बाहर से इंपोर्ट करना पड़ता है वो तो नहीं करना पड़ेगा ना, हमारे देश में ही उगेगा, आत्मनिर्भर बनेंगे हम लोग, राइट। बोला जा रहा है plantation, planting of paper pulpwood in the degraded land could aid in reforestation and environmental restoration. जी हाँ दोस्तों, तो इस प्रपोजल का इन्वायरमेंटल बेनिफिट भी है, क्योंकि एक तो लैंड, कौन सा लैंड दिया जा रहा है, डिग्रेडेड, जो क्या कोई काम का नहीं है, है ना, और डिग्रेडेड लैंड में अगर पल्पवुड का प्रोडक्शन किया जाएगा तो ये कहीं ना कहीं indirectly you know reforestation activities भी तो प्रमोट हो रही है ना, जिससे हमारा इंडिया ग्रीन हो रहा है, राइट। बट इस ये जो प्रपोजल के पीछे में भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कंसर्न्स एंड कॉशंस है ना। What are these? सबसे पहला जो है वो है मिसक्लासिफिकेशन। देखो हिस्ट्री अभी तक हमको क्या बोलता है दैट ऐसे बहुत समय लैंड्स जो दिए जाते हैं ना पेपर इंडस्ट्रीज को, बोला तो जाता है दैट वो डिग्रेडेड लैंड है, बट टेक्निकली अगर देख लोगे वो काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्टिव लैंड होता है, जहाँ पर हम लोग खेती बाड़ी करके किसान आराम से you know अपना दिनचर्या चला सकते हैं। बट उन प्रोडक्टिव लैंड को डिग्रेडेड लैंड के नाम पर दे दिया जाता है। क्यों? क्योंकि इंडस्ट्रियल वाले जो है सरकार को पैसे देते हैं, तो इंडस्ट्री के इंटरेस्ट को सर्व किया जाता है इससे, ठीक है। Next, need for proper identification. बोला जा रहा है कहीं ना कहीं हम लोग को एक स्ट्रिंजेंट, बहुत ही सख्त प्रोटोकॉल बनाना पड़ेगा, कानून बनाना पड़ेगा जिससे हम लोग एक्यूरेटली आइडेंटिफाई कर सके दैट कौन सा लैंड डिग्रेडेड है और कौन सा लैंड अच्छा वाला है, राइट, जिसमें सिर्फ और सिर्फ डिग्रेडेड लैंड को ही इनको दिया जाएगा, right. Next, environmental and developmental balance. जी हाँ, यहाँ पर बोला जा रहा है देखो भाई, कहीं ना कहीं हम लोग को बैलेंस करना पड़ेगा डेवलपमेंट और इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन दोनों को ही, और गवर्नमेंट को एक मिडिल ग्राउंड अपनाना पड़ेगा जिससे इंडस्ट्री का भी डेवलपमेंट हमारे देश में हो सके और साथ ही साथ इन्वायरमेंट की भी इंटीग्रिटी मेंटेन्ड हो सके। और ये कैसे होगा? जब हम लोग देश में सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करें तो वही तो है ना that industry का भी ऑपरेशंस बढ़ता रहे, इंडस्ट्री भी प्रॉस्पर होता रहे, वो डेवलप होता रहे और इन्वायरमेंट भी you know बचा हुआ रहे, क्योंकि इन्वायरमेंट के ऊपर जिससे अनसस्टेनेबल प्रैक्टिसेस जो है वो ना किया जाए, राइट। तो इससे ऑफ कोर्स डेवलपमेंट भी होगा और इन्वायरमेंट भी बैलेंस रहेगा। अगर हमारे देश का अभी का प्रेजेंट पेपर इंडस्ट्री का ओवरव्यू देख लीजिएगा तो वो क्या है दैट इंडिया होस्ट करती है ओवर 800 पेपर मिल्स, जो क्या प्रोड्यूस करता है more than 16 million tons of paper annually. हर साल 16 मिलियन टन्स ऑफ पेपर का प्रोडक्शन किया जाता है और इसमें एम्प्लॉय किया जाता है रफली अराउंड 4 लाख पीपल को। इसमें क्या रॉ मटेरियल यूज़ किया जाता है? तो प्राइमरीली जो रॉ मटेरियल यूज़ किया जाता है वो थे wood pieces, bamboo, sugar cane left over, जो शुगर केन के जो बगासे जिसको बोला जाता है ना वो, और रिसाइकल फाइबर्स का भी इस्तेमाल किया जाता था। और recycling practice around 40% of India का जो पेपर डिमांड है वो रिसाइकल पेपर फाइबर्स के थ्रू होता है, जो क्या अनडाउटेडली इंडिया का कमिटमेंट एक हाईलाइट कर ही रहा है दैट हाँ इंडिया कमिट कर रही है इन्वायरमेंटली सस्टेनेबिलिटी के लिए। और जो क्या और फर्दर अभी अगर फिर ये लोग और भी बोल रहे हैं दैट हाँ हम लोग डिग्रेडेड लैंड का इस्तेमाल करेंगे, ये तो बहुत अच्छा है ना। और दोस्तों देखो ये जो आर्टिकल है ना, इस आर्टिकल को स्टोरी बेसिस में तो आपने पढ़ा ही, बट साथ ही साथ कल को अगर सोचो एक क्वेश्चन आ जाए दैट हमारे देश का डिग्रेडेड लैंड बहुत ज़्यादा है, इसको हम लोग you know अगर अपग्रेड करना चाहे तो क्या क्या कर सकते हैं, तो उसमें ये वाला पॉइंट भी तो एक ऐड किया जा सकता है ना दैट पेपर इंडस्ट्रीज़ ने गवर्नमेंट को you know request किया है दैट ये सब सारे पेपर जो है वो सब you know मतलब जो डिग्रेडेड लैंड है वो पेपर मिल्स को दे दिया जाए, है ना। तो ये सब किया जाता है। फ्यूचर आउटलुक की अगर बात करें, यस देखो अनडाउटेडली हम लोग को पता है ना हम लोग डिजिटली शिफ्ट कर रहे हैं, तो उसमें पेपर का यूटिलाइजेशन तो घट रहा है, बट अभी भी देखा जाता है डिमांड ऑफ पेपर जो है हर साल 6 से 7% से ग्रो कर रहा है। बट इसमें भी कुछ कुछ चैलेंजेस है, इंडस्ट्री फेस कर रहा है इश्यूज जैसे low capacity utilization, need for innovative innovations in efficiency and productivity, right. जो कैपेसिटी है मिल का, उन कैपेसिटी का 100% यूटिलाइज नहीं किया जाता है। बट कहीं कहीं तो ऐसा भी है दैट भले ही सब कुछ अच्छा है बट स्टिल उन मिल्स में जो पेपर मिल्स है वहाँ पे एफिशिएंसी और प्रोडक्टिविटी की कमी है। तो सवाल हो रहा है what is the call for action.
अनडाउटेडली हम लोग को प्रमोट करना पड़ेगा डोमेस्टिक एग्रो फॉरेस्ट्री, राइट, जिससे जो इम्पोर्टेड मटेरियल के ऊपर जो हम लोग डिपेंडेंट थे वो डिपेंडेंसी हंड्रेड परसेंट घटाया जा सके। और अनडाउटेडली क्योंकि एग्रो फॉरेस्ट्री करेंगे तो ऑफकोर्स हमारे देश में ही अपना ही you know pulp हम लोग प्रोड्यूस कर सकते हैं। Next, implementation of stringent protocols. बोला जा रहा है गवर्नमेंट को इंप्लीमेंट करना पड़ेगा बहुत ही कड़ा सा कानून जिससे जेन्युइनली देखा जा, जा सके दैट कौन सा डिग्रेडेड लैंड है, क्योंकि डिग्रेडेड लैंड ही सिर्फ दिया जाएगा, ना कि अच्छा और प्रोडक्टिव लैंड, राइट। क्योंकि डिग्रेडेड लैंड को दिया जाएगा तो ठीक है, वहाँ पे पल्प इंडस्ट्री उग सकता है, बट प्रोडक्टिव लैंड में तो हम लोग खेती बाड़ी भी कर सकते हैं ना, समझ लो बात। तो ये सब चीज़ें हम लोग देखने की ज़रूरत है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आर्टिकल भी Assam Tribune से ही लिया गया है और यहाँ पे बात की जा रही है बोडोलैंड टेरिटोरियल रीजन के बारे में। अभी इलेक्शंस चल रहे हैं ना दोस्तों, तो बोला जा रहा है that future क्या होगा बोडोलैंड टेरिटोरियल रीजन का। वही टॉपिक है, vision for progress in Bodoland territorial region. Bodoland territorial region एक वो वाला लैंडस्केप, एक वो पॉलिटिकल और इकोनॉमिक लैंडस्केप जहां पर पीस, हैप्पीनेस और प्रोग्रेस हमें देखने को मिल रहा है। तो और इस आर्टिकल में बहुत खूबसूरत से बताया गया था, कुछ कुछ हिस्टोरिकल फिगर्स का नाम लिया गया, जैसे लॉर्ड गौतम बुद्धा, इन्होंने क्या रॉयल्टी, इतनी अमीरी को उन्होंने बिल्कुल छोड़ दिया था और पीस के राह में ये, ये चल बसे थे, राइट। एम्परर अशोका, जिन्होंने एम्ब्रेस किया था non violence after witnessing the devastation of war. वहीं महात्मा गांधी जी के बारे में तो आपको पता ही है, जिन्होंने एडवोकेट किया था नॉन वायलेंस, that is अहिंसा और सत्याग्रह को, राइट। बी आर अंबेडकर ने भी प्रमोट किया था पीस को और एड्रेस किया था social discrimination through the constitutional reforms, जो क्या इंडिपेंडेंस के बाद हमें देखने को मिला था। और सिर्फ यही लोग क्यों, हमारे देश के ऐसे बहुत सारे पॉलिटिकल लीडर्स भी आप देखोगे जो क्या ऑफ कोर्स पीस को प्रमोट करते हमें दिखते हैं। तो ओवरऑल इस आर्टिकल में हाईलाइट किया गया है दैट अभी मॉडर्न कंटेक्स्ट में क्या-क्या चैलेंजेस हैं जो क्या बोडोलैंड टेरिटोरियल रीजन के द्वारा फेस किए जा रहे हैं। एरा ऑफ वायलेंस बोला जाए लेट ट्वेंटियथ और अर्ली ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हमें देखने को मिला था इस बोडोलैंड टेरिटोरियल रीजन में इंटेंस कॉन्फ्लिक्ट और कम्युनल वायलेंसेस, जैसे हमें मर्डर्स, किडनैपिंग, मतलब ऐसा रीजन देखने को मिला था दैट ये स्टेट में, इन रीजन्स में कुछ कानून है ही नहीं। बट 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 कहीं ना कहीं हम लोग को एक पॉजिटिविटी भी देखने को मिली, that is there was an call for peace by all Bodo students union, क्योंकि इस यूनियन ने एडवोकेट किया था non violence as a solution to regional crisis. और ऑल बोडो स्टूडेंट यूनियन के कारण ही इंटीग्रेट हो सके youth into positive societal and developmental roles. कहीं ना कहीं हमें मूवमेंट देखने को मिला टुवर्ड्स द पीस, और देखने को मिला दैट यहाँ की जो बोडोलैंड टेरिटोरियल रीजन की जो लोग हैं, है ना, in general they are gradually accepting the fact that yes, अगर हम लोग कम्युनिटी के बीच में पीस को प्रिवेल कर सके तो यस, कहीं ना कहीं ये रीजन भी आगे हमारा बढ़ेगा। माइलस्टोन्स और अचीवमेंट की अगर बात करें regarding peace in Bodoland territorial region, 2020 में आपको सबको पता है होना चाहिए दैट एक अकॉर्ड साइन हुआ था जिसको हम लोग कहते हैं बोडो पीस अकॉर्ड। ये एक क्रिटिकल एग्रीमेंट है जो क्या प्रॉमिस करता है a new era of peace and stability in this region. वैसे ही आता है role of United People Party Liberal, that is UPPL। जब से 2015 में इनका इंसेप्शन हुआ है तब से ये एक पाइवोटल रोल प्ले कर रही है in promoting and sustaining peace in this region. वैसे ही सोशल एंड पॉलिटिकल चेंजेस भी हम लोग को देखने को मिल रहा है, जो क्या again United People Party Liberal के द्वारा ही लाया जा रहा है, जो क्या एक क्लियरली इंडिकेशन शो करता है that yes, this region is moving away from the history of violence and this region is moving towards the direction of peace. तो सवाल होता है दैट इन सब का इम्पैक्ट क्या हमें देखने को मिला है बोडोलैंड टेरिटोरियल रीजन के सोसाइटी एंड ओवरऑल डेवलपमेंट में? तो undoubtedly yes, there has prevailed a shift from the culture of violence to the peace and cooperation. यही नहीं, इकोनॉमिक एंड कल्चरल डेवलपमेंट भी हमें देखने को मिल रहा है। कुछ कुछ डेवलपमेंट इनिशिएटिव्स हम लोग यहाँ पे ज़रूर ले रहे हैं, जिसमें हम लोग agriculture, education and economic growth पे ज़रूर फोकस किया है। इनफैक्ट इस रीजन में बोडोफा सुपर 50 मिशन जब से चालू किया है तब से हमें देखने को मिला है इस रीजन की एजुकेशनल आउटकम्स भी बढ़ी हैं। यही नहीं, कल्चरल रेनेसां भी हमें देखने को मिला है इस रीजन में, क्योंकि कोकराझार को बोला जाता है, बोला जा रहा है अभी सिटी ऑफ पीस, क्योंकि जब से कोकराझार में national as well as international events conduct किए गए तब से yes, this is a indication that we are getting. और कहीं ना कहीं हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है दैट यहाँ के यूथ, यहाँ के वुमेन और यहाँ के मार्जिनलाइज ग्रुप को बहुत ही ज़्यादा एम्पावर किया जा रहा है, जो कि अगेन एक you know डायरेक्शन दिखा रहा है दैट हाँ, इस रीजन में पीस और ग्रोथ हमें देखने को मिल रहा है। So what are the ongoing effort and future outlook? Yes, political stability and governance. कहीं ना कहीं हमें कंटिन्यूड लीडरशिप के कारण हमें लोकल गवर्नेंस you know काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथन होकर देखने को मिल रहा है, और हमें देखने को मिल रहा है दैट ये जो पार्टीज़ है, that is United People Party Liberal UPPL, ये कहीं ना कहीं अलायंस भी कर रही है विथ नेशनल पार्टीज़, और अनडाउटेडली इनका जो पार्टिसिपेशन है अपकमिंग इलेक्शन में, ये कहीं ना कहीं इंडिकेशन यही दे रहा है दैट इस रीजन में हमें पीस और डेवलपमेंटल एजेंडा और भी आगे प्रमोट होता हुआ देखने को मिलेगा।
है ना। कम्युनिटी इंगेजमेंट एंड विजन की अगर बात करें, yes, wide spread community support देखने को मिल रहा है हमें पीस इनिशिएटिव्स को लेकर, और कंटिन्यूड एफर्ट देखने को मिल रहा है दैट यहाँ पे जो भी पास्ट में एग्जिस्ट कर रहा था डिवीजन या फिर वायलेंस, उस वो हमें इरेडिकेशन होता हुआ दिख रहा है, राइट। नेक्स्ट हम लोग दोस्तों बात करेंगे टाइम्स ऑफ इंडिया का ये एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल। इसके बारे में हम लोगों ने एक आर्टिकल, छोटा सा आर्टिकल भी डिस्कस किया था कुछ दिन पहले, इंडियाज फूड रेगुलेटरी सिस्टम, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंडिया के food regulatory system that is F S S A I को सुनाया जा रहा है और F S S A I अभी स्पॉटलाइट में आ चुकी है। तो सवाल होता है क्या ऐसे कांड किया है एफ एस एस ए आई ने दैट F S S A I ने स्पॉट में आ चुका है। देखो, हमारे जो इंडिया में जो फूड प्रोडक्ट्स बिकता है ना, उसका रेगुलेशन का जिम्मेदारी जो है वो इन इस ऑर्गेनाइजेशन को है, एफ एस एस ए आई। अब अगर यही अगर अपना काम ठीक से ना करे तब तो हम लोग इसके ऊपर आवाज़ उठाएंगे ना, क्योंकि देखा ना भी मिला है दैट इंडिया में जो नेस्ले का बेबी फूड प्रोडक्ट्स है ना, इसमें हद से ज़्यादा अनहेल्दी शुगर कंटेंट हमको देखने को मिलता है। बट वहीं पर नेस्ले जो अपना प्रोडक्ट यूरोप में बेचती है वहाँ पर लेकिन शुगर कंटेंट नहीं रहता है, राइट। कहीं ना कहीं कंसर्न्स है ओवर द कार्सिनोजेनिक एडिटिव्स। देखो अभी रिसेंटली एक खबर आया था दैट यूएस के कस्टम्स डिपार्टमेंट ने 31% ऑफ एमडीएच के जो मसाले हैं ना उनको रोक दिया था, अपने देश में घुसने नहीं दिया। क्यों? क्योंकि उन मसालों में सैल्मोनेला का कंटामिनेशन मिला, और ये सैल्मोनेला जो है ये एक ऐसा बैक्टीरिया है जो क्या कार्सिनोजेनिक है, राइट। इंडिया का जो फूड एक्सपोर्ट है वो कहीं ना कहीं फेस कर रहा है scrutiny in the international market as well, जो क्या कहीं ना कहीं एप्रीहेंशन क्रिएट कर रहा है हमारे देश के भीतर ही दैट भैया ये जो विदेशों में जो हमारे प्रोडक्ट्स को बंद कर दिया जा रहा है तो हमारे देश में तो वो हम खा रहे हैं, उसको तो बंद नहीं किया जा रहा है। मतलब हमारी जो फूड सेफ्टी रेगुलेटरी अथॉरिटी है जिसको हम लोग कहते हैं एफ एस एस ए आई, ये कर क्या रही है भैया बीच में बैठकर? इंडिया का अगर रिस्पॉन्स देख लीजिएगा, यस स्पाइसेस बोर्ड ने अनाउंस किया दैट यस वो करेक्टिव मेजर लेगी, कहीं ना कहीं कोलाबोरेशन किया जाएगा विद एक्सपोर्टर्स के साथ भी, जिससे इस इशू को एड्रेस किया जा सके और करेक्टिव मेजर्स को अपनाया जा सके, है ना। कहीं ना कहीं इन्हों, इन्होंने इशू किया गाइडलाइन टू एक्सपोर्टर्स जिससे प्रिवेंट किया जा सके इथाइलिन ऑक्साइड कंटामिनेशन को। एफ एस एस ए आई ने डायरेक्ट किया है स्टेट रेगुलेटर्स को भी दैट जो भी मेजर स्पाइसेस के ब्रांड्स हैं उसमें चेक किया जाए दैट क्या ये इथाइलिन ऑक्साइड का प्रेजेंस है क्या नहीं, राइट, जो कि ऑफकोर्स हमारे हेल्थ के लिए बहुत ख़राब है, राइट। वैसे ही planning nation wide surveillance in 2024-2025 for various food products. कहीं ना कहीं हमें बोला जा रहा है दैट अलग अलग फूड प्रोडक्ट्स के लिए, जैसे आपने एक बार सुना था ना मैगी बैन हुआ था, राइट, सो वैसे ही अलग अलग फूड प्रोडक्ट्स के लिए you know nation wide हमें इसी साल शायद बहुत कुछ you know हमें देखना मिल सकता है, right. So stay tuned for that. बोला जा रहा है nearly one fourth of the samples are tested in the last three years, जो क्या मतलब जिससे फॉर एग्जांपल अगर 100 टेस्ट किया गया, 100 प्रोडक्ट को टेस्ट किया गया, उसमें 25 प्रोडक्ट तो ऐसे हैं जिसने फेल किया है रेगुलेटरी स्टैंडर्ड्स को, है ना। तो सोचो कितना you know come standard का एस्पेक्ट्स जो है हम लोग ये सब बिक रहा है, right. Operational food safety regulations in India, वो क्या है? देखो हमारा जो रेगुलेटर है, जैसे कि मैंने पहले ही बोला, एफ एस एस ए आई, इसका फुल फॉर्म है food safety and standards authority of India. ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है जो क्या रेगुलेट करती है? Manufacturing, processing, distribution, sale, import of foods, इन सब चीज़ों को ये रेगुलेट करती है। और इनका जो रेगुलेशंस का पावर मिला है इन एक्ट से मिला है, जिसको कहते हैं food safety and standard act of 2006, जो कि एफ एस एस ए आई और स्टेट फूड सेफ्टी अथॉरिटीज़ को स्टैब्लिश करता है। और इनका एक ही एम है दैट फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को इंश्योर करना हमारे देश में। वैसे ही है एक कानून जिसको हम लोग कहते हैं food safety and standard rules 2011, जो क्या इंक्लूड करता है provision for food safety appellate tribunal, organic food standard और रेगुलेट करता है फूड एडवर्टाइजिंग को, है ना। तो इसमें भी ये cover licensing, registration, packaging, labelling, everything is coming under this act only, right. क्या क्या चैलेंजेस फेस किया जा रहा है हमारे देश में? एक जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो रैम्पेंट एडल्ट्रेशन को लेकर है। मिल्क को एडल्ट्रेट किया जाता है, स्पाइसेस, एडिबल ऑयल, सब चीज़ एडल्ट्रेटेड है, है ना। कहीं ना कहीं बोला जा रहा है feeding of empty calories, that is packed जो फूड प्रोडक्ट है ना वो कंटेन करता है high level of added sugar. इसके कारण हमें diabetes, cardiovascular disease and obesity जैसी बीमारियां होती है। Weak enforcement and accountability, yes, बोला जा रहा है दैट बहुत सारे फूड बिजनेस ऑपरेट तो करते हैं बट बिना प्रॉपर लाइसेंस के। करप्ट प्रैक्टिसेस हमको देखना, देखने को मिल रहा है by F M C G players, that is हमें वायलेशंस देखने को मिल रहा है ऑफ लेबलिंग रिक्वायरमेंट्स, जैसे you know अलग अलग, जैसे मैगी नूडल्स में जो हम लोगों ने देखा था वो भी इसी का पार्ट था। लिमिटेड पब्लिक अवेयरनेस, लोग अवेयर ही नहीं है वेरियस you know जैसे आप सोचो ना कोई फूड प्रोडक्ट खरीदते हो आप, पीछे में तो उसके सारे इंग्रेडिएंट्स लिखे हुए रहते हैं, कभी देखते हो नहीं ना, मतलब हम लोग अवेयर नहीं है, खत्म बात। जो देखता है वो अवेयर है, खत्म बात, समझ रहे हो यहीं पे, राइट। कॉम्प्लेक्स रेगुलेटरी फ्रेमवर्क भी है that you know small and medium enterprises को कंप्लाई करवाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, वही सब चीज़ें दी हुई हैं। तो एफ एस एस आई के इनिशिएटिव्स क्या क्या है देखो दोस्तों, eat right India movement, eat right station certificate, food hygiene rating system, food safety Mitra system, food state food safety index. तो ये सब क्या है? What are these? These are the various initiatives जो क्या एफ एस एस ए आई के थ्रू है। और इस इनिशिएटिव्स के तहत मेन जो इसका देखो, वैसे तो आप यहाँ पे इनिशिएटिव सारे दिए हुए हैं, मैं पी डी एफ भी नीचे में डिस्क्रिप्शन में लगवा दूंगा, है ना। आप मेक श्योर कीजिएगा वो पीडीएफ खुद से भी पढ़ के आराम, या फिर वीडियो को पॉज करके खुद भी एक बार देख सकते हैं। बट अल्टीमेटली जो इन सारे स्कीम्स का एम है वो एम यही है दैट प्रॉपरली you know जैसे you know जैसे यहाँ पे देखो ईट राइट स्टेशन सर्टिफिकेट, ये रेलवे स्टेशन में जो बेचते हैं ना खाना वाना, उन लोगों को ये सर्टिफिकेट दिया जाता है। वैसे ही जो भी इंडेक्स लो या फिर वेरियस स्कीम लो, उनका एक जो एम है वो यही है दैट एडल्ट्रेशन को कम किया जा सके, कंज्यूमर को एम्पावर किया जा सके। ओवरऑल हमारे देश में फूड सेफ्टी के जो स्टैंडर्ड्स हैं, मेजर्स हैं, वो ग्राउंड लेवल में हर एक जो बिजनेसमैन है वो भी अपनाए, है ना। और ओवरऑल जो पीपल ऑफ इंडिया है, they also you know get more, क्या बोल सकते हैं हम लोग, they also get more educated regarding the same, right. What is the way forward? Way forward बोला जा रहा है अनडाउटली हम लोग को स्ट्रेंथ करना पड़ेगा इंफ्रास्ट्रक्चर और रिसोर्सेज को, इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा हम आर एन डी एक्टिविटीज़ पे, सिंप्लीफिकेशन करना पड़ेगा रेगुलेशंस को, स्ट्रिक्ट इन्फॉर्मेशन इन्फोर्समेंट और अकाउंटेबिलिटी। मतलब ऐसा नहीं दैट हमारा प्रोडक्ट जाके विदेशों में खाली बैन होता रहे उसके बाद ही हमारे आंखें खुले, पहले ही हम अपने देश में ही बैन कर दे उसको, है ना, जिससे विदेशों में बेइज्जती तो नहीं होगी अपनी, <laughs> है ना। इन्हांसमेंट इन पब्लिक अवेयरनेस, जी हाँ, पब्लिक को भी अवेयरनेस करने की ज़रूरत है दैट जैसे पब्लिक अपने बच्चों को शुगर बोला जाता है, पहला दो साल बच्चों को शुगर बिल्कुल ही नहीं देना चाहिए, पता है। बट अगर आप वहीं पर आप you know सेरेलेक्स खिला रहे हैं बच्चों को और देख रहे हैं दैट उसमें एक्सट्रीम लेवल ऑफ शुगर है, तो वो तो अल्टीमेटली आपके बच्चे के कॉग्निटिव एबिलिटीज़ को डिसेबल कर सकता है ना, समझ लो। और ओवरऑल हम लोग को रिस्पॉन्सिबल एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस जैसे सस्टेनेबल फार्मिंग, ऑर्गेनिक फार्मिंग, इन चीज़ों को प्रमोट करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट दोस्तों, टाइम्स ऑफ इंडिया का एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। यहाँ पे एक जीआई टैग मिला है कच्छ अजरक को। कच्छ अजरक है क्या? ये एक ट्रेडिशनल टेक्सटाइल क्राफ्ट है गुजरात से, पर्टिकुलरली गुजरात के सिंध, बाड़मेर और कच्छ रीजन में हमको देखने को मिलता है, जिसमें हैंड ब्लॉक पेंटिंग की जाती है ऑन ट्रीटेड कॉटन क्लॉथ। ये देख रहा हो, इस टाइप के क्लॉथ्स, है ना। और ये वर्ड जो है अजरक, इसको डिवाइड मतलब डिराइव किया गया from the word A Z R A K, जिसका मतलब होता है इंडिगो, है ना, क्योंकि पहले के ज़माने में इंडिगो से जो है यस रंगा जाता था चीज़ों को, ठीक है। और ट्रेडिशनली अगर देख लोगे अजरक प्रिंट जो है वो ब्लू, रेड और वाइट कलर में किया जाता है, जो क्या सिग्निफाई करती है sky, land and fire and stars को। इस टेक्निक को इंट्रोड्यूस किया गया था चार सौ साल पहले बाई सिंध मुस्लिम्स, है ना। अजरक जो क्या commonly worn by nomadic pastoralist और एग्रीकल्चर कम्युनिटीज़ के द्वारा वोन अप किया जाता था, है ना, जैसे राभारीज, मलधारीज, अहीर्स, राइट। और ये इन अजरक को कैसे पहनते थे ये लोग? अलग अलग फॉर्म में, जैसे टर्बन्स के फॉर्म में, लुंगीज़ के फॉर्म में, स्टोल्स के फॉर्म में भी लिया जाता था, राइट। तो ये सब आर्टिकल के बारे में हम लोगों ने आज डिस्कस किया। आशा करता हूँ दैट ये आर्टिकल्स बहुत ज़्यादा लाभदायक हुआ होगा, आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर सीखने को मिला होगा तो do share this videos with your different other friends as well. We'll be meeting in next session. Till then, bye bye, take care and thank you for listening to the whole video. Thank you very much.